जय माता दी दोस्तों, मैं हूं पंडित प्रकाश जोशी और आज हम चर्चा करेंगे 23 अक्टूबर से लेकर 21 नवंबर में जन्मे जातक जातिकाओं के बारे में, ज्योतिष विद्या की कुछ घटनाओं के बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, 23 अक्टूबर से, से लेकर और 21 नवंबर में जन्मे जातक जातिकाएं की बुद्धि की बात करें तो तेज बुद्धि होती है, एजुकेशन में बहुत स्ट्रांग होते हैं, बचपन से ही मेडल अवार्ड लेने वाले ऐसे जातक होते हैं, अपनी धुन के पक्के ऐसे व्यक्ति होते हैं। जो कार्य इन्होंने सोच लिया उसको करके ही रहेंगे, चाहे कुछ भी स्थिति हो जाए, चाहे अपने ही नेगेटिव क्यों ना हो जाए, लेकिन जो इन्होंने सोच लिया उस कार्य को पूरा करके ही ऐसे व्यक्ति दम लेते हैं। गलत बात ऐसे व्यक्ति किसी की बर्दाश्त नहीं करते, इनको जल्दी गलत बात कोई कहता है तो इनको गुस्सा भी हो जाता है। और 35 वर्ष के बाद इनको ज़मीन का सुख, वाहन का सुख इनको मिलता है। और बहुत बार क्या होता है कि बचपन में भाई बहनों के साथ में या तो भाई बहनों को चोट लगती है या भाई बहन बहुत बार के साथ में कोई संकट आता है या और भाई बहन या तो डूब जाते हैं या चोट लगती है या ऊंचे स्थान से गिर के उनको चोट लगती है, ऐसी स्थितियाँ भी आती है। शादीशुदा लाइफ की बात करें तो पति पत्नी में से कोई ना कोई एक कहीं ना कहीं परेशान रहता है। मैरिटल लाइफ के अंदर थोड़ी सी संघर्ष में चीज़ें पाई जाती है। तो पत्नी अक्सर बीमार रहेगी या पति अक्सर बीमार रहेगा। और बहुत बार क्या होता है कि कि आपकी 31 वर्ष की आयु से से पूर्व आपको किसी आ, बहुत बार क्या होता है कि 31 वर्ष की आयु से पूर्व किसी न किसी दोस्त से ये जो बिल्कुल हृदय से जिससे जुड़े हुए दोस्त होते हैं वो इनको छोड़ के दूर चला जाता है, या तो विदेश में चला जाता है, या बहुत बार उसके साथ में मिस हैपनिंग हो जाती है, लेकिन उससे इनको बड़ा धक्का पहुंचता है, ठेस पहुंचता है। अब इनकी सोच के बारे में बात करते हैं तो 23 अक्टूबर से लेकर और 21 नवंबर में जन्मे जातक जातिकाएं वैज्ञानिक खोज वाले होते हैं, वैज्ञानिक विचारधारा वाले होते हैं, टेक्निक का ये प्रयोग करने में बड़े मास्टर होते हैं। तो ऐसे लोग सॉफ्टवेयर इंजीनियर या हार्डवेयर इंजीनियर या इंजीनियरिंग की या टेक्निकल फील्ड में करें तो बहुत आगे तक बढ़ जाते हैं। संगीत का इनको शौक़ होता है, नृत्य का इनको शौक़ अच्छा होता है और एकांत में ऐसे व्यक्ति काम करना अधिक पसंद करते हैं और अपने काम में किसी की दखलंदाजी, चाहे इनकी माता-पिता हो चाहे इनके मित्र ही क्यों ना हो जिन पे ये जान छिड़कते हैं, ए, काम के मामले में दखलंदाजी इनको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती है। दूसरी चीज़, आउटर स्पोर्ट्स, खेल की बात करें तो आउटर स्पोर्ट में इनकी अच्छी खासी रुचि होती है और जीवन में बचपन में ये किसी ना किसी स्पोर्ट्स में सम्मिलित होते हैं और बहुत अच्छा स्पोर्ट्स खेलते भी हैं।
अब चर्चा कर लेते हैं कि 31 वर्ष की आयु के बारे में बात करते हैं। जब इनके जीवन में इकहत्तर वर्ष की आयु में इनका गंभीर या तो ऑपरेशन होता है या कोई ना कोई भयंकर बीमारी होती है, लेकिन वो इकहत्तरवें वर्ष में होती है। अब बात कर लेते हैं उससे पहले की आयु की। उनतीस वर्ष से लेकर और 45 वर्ष के अंदर इनका अच्छा भाग्योदय होता है। जो भी ये अच्छा धन कमाते हैं, उच्च पद पदवी पे रहते हैं या व्यापार करते हैं तो व्यापार में अच्छी पद में पहुंचते हैं, समाज में सम्मानित होते हैं। सारी घटनाएं कहीं ना कहीं उनतीस से लेकर 45 के बीच में होती है। साथ ही साथ बासठ से लेकर और इकहत्तर वर्ष के बीच में ये बहुत ज़्यादा गंभीर बीमार रहते हैं। बहुत बार इनका ऑपरेशन हो जाता है और बहुत बार क्या होता है कि ऑपरेशन गंभीर होता है, इस तरह की स्थिति आ जाती है। तो बासठ से लेकर और इकहत्तर वर्ष में इनके जो ग्रह जो खराब पाए जाते हैं वो शनि और मंगल पाया जाता है। तो ऐसे में बासठ वर्ष से लेकर और इकहत्तर वर्ष में अगर ऐसे जातक जातिका हो तो उन्हें शनि और मंगल के कुछ ना कुछ उपाय करने चाहिए। अब बात कर लेते हैं, देखिए ग्यारहवें वर्ष से लेकर इनका जो, इनके जो थोड़े से बीमारी के लिए या शारीरिक कष्ट के लिए जो वर्ष महत्वपूर्ण है वो है ग्यारहवें वर्ष, अट्ठाईसवां वर्ष और अड़तीसवां वर्ष, बावनवां वर्ष इनके जीवन का खराब समय होता है। इस समय पे इनको सर दर्द की प्रॉब्लम, स्नायु तंत्र की प्रॉब्लम, इन्फेक्शन की प्रॉब्लम, हड्डियों की प्रॉब्लम, हृदय संबंधी विकारों की प्रॉब्लम इन वर्षों में अधिक पाई जाती है। तो ऐसे में ये शिव जी की पूजा या महामृत्युंजय जाप की पूजा पाठ करने से उस पर विजय प्राप्त करते हैं। ये रहा आज हमने अब चर्चा की 23 अक्टूबर से लेकर 21 नवंबर में, में बीच जन्मे जातक जातिकाओं के बारे में ज्योतिष क्या बोलता है। अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए तो आपको अपनी कुंडली दिखानी पड़ेगी, date of birth, time of birth तो प्लेस ऑफ बर्थ से जो कुंडली दिखती है वो सटीक होती है। तो आज के प्रोग्राम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।